हेलो दोस्तों, tayarikarlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखेंगे हिंदी साहित्य का practice set 32। जैसा कि पिछली वीडियोस में हमने 1 से 31 तक के practice set देख लिए थे। अगर दोस्तों आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और tayarikarlo के साथ तैयारी करते रहें। दोस्तों ये जितने भी practice set हैं यह UGC NET, CTET, SET, TGT, PGT, grade 1, 2, 3 और जितनी भी शिक्षक पात्रता परीक्षाएं होती हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों यदि आप हिंदी साहित्य, हिंदी गद्य विधाएं या फिर hindivyakaran से संबंधित अन्य वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहें और tayarikarlo के साथ तैयारी करते रहें। पहला सवाल है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी ने महादेवी के काव्य संकलन नीहार की भूमिका कब लिखी? ऑप्शन है आ 1933 में, बा 1928 में, सा 1923 में या फिर ऑप्शन दा 1943 में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा 1930 में लिखी थी। अगला प्रश्न है, ससुराल पहुंचकर महादेवी जी ने, ससुराल पहुंचकर महादेवी वर्मा जी ने जो उत्पात मचाया उसे ससुराल वाले ही जानते हैं, किसने कहा था? ऑप्शन है आ अज्ञेय जी ने, ऑप्शन बा निराला जी ने, ऑप्शन सा गंगा प्रसाद पांडे ने या फिर ऑप्शन दा सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा गंगा प्रसाद पांडे जी ने कहा था। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा, महादेवी वर्मा जी को कविता लिखना और साहित्य में रुचि लेने के लिए प्रेरित किसने किया था? किसने प्रेरित किया था? ऑप्शन है आ माता जी ने, ऑप्शन बा पिताजी ने, ऑप्शन सा सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने या फिर ऑप्शन दा शिक्षकों ने। सही उत्तर है ऑप्शन आ माता जी ने प्रोत्साहित किया था, प्रेरित किया था। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा जी को हिंदी की विशाल मंदिर की, हिंदी की विशाल मंदिर की सरस्वती किसने कहा? ऑप्शन आ रामचंद्र शुक्ल जी ने, ऑप्शन बा पंत जी ने, सुमित्रानंदन पंत जी ने, ऑप्शन सा निराला जी ने या फिर ऑप्शन दा डॉक्टर नगेंद्र ने। सही उत्तर है ऑप्शन सा निराला जी ने कहा। अगला प्रश्न है, युगवाणी रचना में, युगवाणी रचना में सुमित्रानंदन पंत जी ने प्रगतिवाद को क्या उपमा दी है? ऑप्शन है आ प्रगति की गंगा, ऑप्शन बा प्रगति का युग, ऑप्शन सा प्रगति की वीणा या फिर ऑप्शन दा आधुनिक युग का आरंभ। सही उत्तर है ऑप्शन सा प्रगति की वीणा। अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा जी ने, महादेवी वर्मा जी ने कितने वर्ष की आयु में कविता लिखना प्रारंभ किया था? कितने वर्ष की आयु? ऑप्शन है आ सात वर्ष, ऑप्शन बा नौ वर्ष, ऑप्शन सा ग्यारह वर्ष या फिर ऑप्शन दा तेरह वर्ष। सही उत्तर है ऑप्शन आ सात वर्ष की आयु से। अगला प्रश्न है, सुमित्रानंदन पंत जी को किस रचना के लिए, पंत जी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? ऑप्शन है आ युगांत, ऑप्शन बा युगवाणी, ऑप्शन सा लोकायतन या फिर ऑप्शन दा कला और बढ़ा बूढ़ा चांद। कला और बूढ़ा चांद। सही उत्तर है ऑप्शन दा कला और बूढ़ा चांद। अगला प्रश्न है, पंत जी को हिंदी, सुमित्रा नंदन पंत जी को हिंदी साहित्य की सेवा करने के लिए पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया? पद्म विभूषण कब मिला सुमित्रा नंदन पंत को? ऑप्शन है आ उन्नीस सौ इकसठ, ऑप्शन बा उन्नीस सौ तिरसठ, सा उन्नीस सौ उनसठ या फिर ऑप्शन दा उन्नीस सौ साठ। सही उत्तर है ऑप्शन आ उन्नीस सौ इकसठ। अगला प्रश्न है, पंत जी के काव्य, पंत जी के काव्य को विद्वानों ने कितने चरणों में रखा है? कितने चरणों में रखा है? ऑप्शन है आ छः, बा चार, सा पाँच या फिर ऑप्शन दा तीन। सही उत्तर है ऑप्शन बा चार चरणों में रखा है। अगला प्रश्न है, कला और बूढ़ा चांद, कला और बूढ़ा चांद किस वाद के अंतर्गत आती है? ऑप्शन है आ छायावाद, ऑप्शन बा प्रगतिवाद, ऑप्शन सा अंत अंतश्चेतनावाद या फिर ऑप्शन दा नवमानवतावाद। सही उत्तर है ऑप्शन दा नवमानवतावाद। अगला प्रश्न है, तुलसीदास को कलिकाल, तुलसीदास को कलिकाल का वाल्मीकि किसने कहा? ऑप्शन है आ रामचंद्र शुक्ल ने, ऑप्शन बा रामानंद ने, ऑप्शन सा रामविलास शर्मा ने या फिर ऑप्शन दा नाभादास ने। सही उत्तर है ऑप्शन दा नाभादास जी ने कहा। अगला प्रश्न है, तुलसीदास, तुलसीदास जी ने निम्न में से किसकी रचना ब्रज भाषा में की है? किसकी रचना ब्रज भाषा में नहीं की है? ऑप्शन है आ विनय पत्रिका, ऑप्शन बा गीतावली, ऑप्शन सा दोहावली या फिर ऑप्शन दा बरवै रामायण। सही उत्तर है ऑप्शन दा बरवै रामायण की रचना ब्रज भाषा में नहीं की है। अगला प्रश्न है, हितजू को मंगल, हितजू को मंगल किसकी रचना है? ऑप्शन है आ हितहरि वंश की, ऑप्शन बा चतुर्भुजदास की, ऑप्शन सा छीत स्वामी की या फिर ऑप्शन दा कुंभन दास की। सही उत्तर है ऑप्शन बा चतुर्भुज दास जी की है। अगला प्रश्न है, कौन कवि कृष्णाश्रयी, कौन सा कवि कृष्णाश्रयी शाखा से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है आ कुंभन दास, ऑप्शन बा सुंदरदास, ऑप्शन सा कृष्णदास या फिर ऑप्शन दा नंददास। सही उत्तर है ऑप्शन बा सुंदरदास। अगला प्रश्न है, शुक्ल जी ने किस ग्रंथ को, शुक्ल जी ने किस ग्रंथ को सूफी पद्धति का अंतिम ग्रंथ माना है? ऑप्शन है आ इंद्रावती, ऑप्शन बा मधुमालती, ऑप्शन सा अनुराग बासुरी या फिर ऑप्शन दा ज्ञानदीप। सही उत्तर है ऑप्शन आ इंद्रावती। अगला प्रश्न है, राम को रूप निहारत जानकी, राम को रूप निहारत जानकी कंकन के नग की परछाई, यह पंक्ति किस ग्रंथ से ली गई है? ऑप्शन है आ कवितावली से, ऑप्शन बा गीतावली से, ऑप्शन सा दोहावली से या फिर ऑप्शन दा जानकी मंगल से। सही उत्तर है ऑप्शन आ कवितावली से ली गई है। अगला प्रश्न है, सत्यनामी, सत्यनामी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? सत्यनामी संप्रदाय जो है उसके प्रवर्तक का नाम बताना है। ऑप्शन है आ अक्षर अनन्य, बा श्रीचंद, सा जगजीवन दास या फिर ऑप्शन दा दादू दयाल। सही उत्तर है ऑप्शन सा जगजीवन दास सतनामी संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। अगला प्रश्न है, शेख बुरहान, शेख बुरहान निम्न में से किसके गुरु थे? शेख बुरहान किसके गुरु थे? ऑप्शन है आ शेख नबी के, ऑप्शन बा उस्मान के, ऑप्शन सा कुतुबन के या फिर ऑप्शन दा मंझन के। सही उत्तर है ऑप्शन सा कुतुबन के कवि थे। शेख बुरहान कुतुबन के कवि थे, गुरु थे, सॉरी कुतुबन के गुरु थे। अगला प्रश्न है, धर्म का प्रवाह कर्म, ज्ञान और भक्ति इन तीन धाराओं में चलता है। इन तीनों के सामंजस्य से धर्म अपनी सजीव दशा में रहता है। यह कथन किसका है? प्रस्तुत कथन किसका है? ऑप्शन है आ हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, ऑप्शन बा रामचंद्र शुक्ल जी का, ऑप्शन सा डॉक्टर नगेंद्र का या फिर ऑप्शन दा राहुल सांकृत्यायन का। सही उत्तर है ऑप्शन बा रामचंद्र शुक्ल जी का प्रस्तुत कथन है।
अगला प्रश्न है, गोरख जगायो जोग, गोरख जगायो जोग, भक्ति भगायो लोग, किसका कथन है? ऑप्शन है आ रामानंद का, ऑप्शन बा तुलसीदास जी का, ऑप्शन सा रामानुज का, या फिर ऑप्शन दा शंकराचार्य का। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा तुलसीदास जी का कथन है। अगला प्रश्न है, छायावादियों में गीत लिखने की कला, छायावादियों में गीत लिखने की कला में सर्वाधिक सफलता किसे प्राप्त हुई? शुक्ल जी ने कहा था, किसके लिए कहा था? ऑप्शन है आ प्रसाद के लिए, ऑप्शन बा पंत के लिए, ऑप्शन सा निराला के लिए, या फिर ऑप्शन दा महादेवी वर्मा जी के लिए। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन दा महादेवी वर्मा जी के लिए शुक्ल जी ने कहा था। अगला प्रश्न है, पंत जी की किस काव्य कृति को, पंत जी की किस काव्य कृति को छायावाद का मैनिफेस्टो कहा गया? ऑप्शन है आ पल्लव, ऑप्शन बा गुंजन, ऑप्शन सा वीणा, या फिर ऑप्शन दा ग्रंथि। सही उत्तर है ऑप्शन आ पल्लव। अगला प्रश्न है, निम्न में से सुमित्रानंदन पंत की, निम्न में से सुमित्रानंदन पंत की कौन सी रचना अरविंद दर्शन से प्रभावित नहीं है? ऑप्शन है आ युगांतर, बा स्वर्णधूलि, सा स्वर्ण किरण, या फिर ऑप्शन दा पल्लव। सही उत्तर है ऑप्शन दा पल्लव। अगला प्रश्न है, तुम वहन कर सको जन मन में मेरे विचार, वाणी मेरी चाहिए तुम्हें क्या अलंकार। ऑप्शन आ महादेवी वर्मा, ऑप्शन बा सुमित्रानंदन पंत, ऑप्शन सा बालकृष्ण शर्मा नवीन, या फिर ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। किसका, ये किसकी पंक्तियां हैं? ऑप्शन है, सही उत्तर है बा सुमित्रानंदन पंत जी की। अगला प्रश्न है, दिनकर, दिनकर के किस काव्य को सुमित्रानंदन पंत ने छायावादी अभिव्यंजना का एक श्रेष्ठतम महाकाव्य माना है? किस कृति को, किस काव्य को? ऑप्शन है आ एकलव्य, बा हुंकार, सा सामधेनी, या फिर ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ऑप्शन आ एकलव्य। अगला प्रश्न है, पंत का दार्शनिक सिद्धांत, सुमित्रानंदन पंत जी का दार्शनिक सिद्धांत क्या था? ऑप्शन है आ सर्वहितवाद, ऑप्शन बा भेदाभेदवाद, ऑप्शन सा एकात्मवाद, या फिर ऑप्शन दा अभेदवाद। इसका सही उत्तर है ऑप्शन आ सर्वहितवाद।
अगला प्रश्न है, महादेवी वर्मा जी, महादेवी वर्मा जी की रचना गिल्लू गद्य की किस विधा में है? ऑप्शन है आ जीवनी, ऑप्शन बा कहानी, ऑप्शन सा रेखाचित्र या फिर ऑप्शन दा संस्मरण। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दा संस्मरण में है। अगला प्रश्न है, प्रथम छायावादी कवि, प्रथम छायावादी कवि कौन है जिन्होंने छायावादी कविता के बचाव में आलोचना लिखी थी? ऑप्शन है आ महादेवी वर्मा, ऑप्शन बा सुमित्रानंदन पंत, ऑप्शन सा जयशंकर प्रसाद या फिर ऑप्शन दा इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा सुमित्रानंदन पंत जी। अगला प्रश्न है, बौद्ध दर्शन, बौद्ध दर्शन की छाप किसमें मिलती है? ऑप्शन है आ महादेवी वर्मा में, ऑप्शन बा डॉक्टर नगेंद्र में, ऑप्शन सा सुमित्रानंदन पंत में या फिर ऑप्शन दा निराला में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन आ महादेवी वर्मा जी में बौद्ध दर्शन की छाप मिलती है। अगला प्रश्न है, साहित्यकार की आस्था निबंध किसका है? साहित्यकार की आस्था जो कि निबंध है किसका है? ऑप्शन आ हजारी प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन बा महादेवी प्रसाद महावीर प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन सा बालकृष्ण भट्ट या फिर ऑप्शन दा महादेवी वर्मा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दा महादेवी वर्मा जी की। अगला प्रश्न है, प्रसाद की खड़ी बोली, प्रसाद की खड़ी बोली कविता कविताओं का प्रथम संग्रह है, कौन सा है? ऑप्शन आ लहर, ऑप्शन बा आंसू, ऑप्शन सा चित्रा चित्राधार या फिर ऑप्शन दा कानन कुसुम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन दा कानन कुसुम प्रसाद जी की खड़ी बोली कविताओं का प्रथम संग्रह है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा, इनमें से कौन सा काव्यकृति निराला की नहीं है? ऑप्शन है आ परिमल, ऑप्शन बा अतिमा, ऑप्शन सा अणिमा या फिर ऑप्शन दा अर्चना। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बा अतिमा। अगला प्रश्न है, निराला का दार्शनिक आधार क्या है? निराला जी का दार्शनिक आधार क्या है? ऑप्शन है आ द्वैतवाद, बा शुद्ध द्वैतवाद, सा अद्वैतवाद या फिर ऑप्शन दा विशिष्ट द्वैतवाद। सही उत्तर है ऑप्शन सा अद्वैतवाद। अगला प्रश्न है, प्रसाद की ब्रज भाषा की, प्रसाद जी की ब्रज भाषा की कविताएं किस संग्रह में हैं? ऑप्शन है आ कानन कुसुम, ऑप्शन बा लहर, सा आंसू या फिर ऑप्शन दा चित्राधार। सही उत्तर है ऑप्शन दा चित्राधार।
अगला प्रश्न है, प्रसाद के गुरु कौन थे? ऑप्शन है आ रसा, ऑप्शन बा महावीर प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन सा सितारे हिंद या फिर ऑप्शन दा रसमय सिद्ध। सही उत्तर है ऑप्शन दा रसमय सिद्ध। अगला प्रश्न है, किस कवि के छंदों को, किस कवि के छंदों को आलोचकों द्वारा रबर छंद या केचुआ छंद कहकर उपहास किया गया है? केचुआ छंद किसे कहकर बुलाया गया है? ऑप्शन है आ, किसके छंद को? ऑप्शन आ पंत, बा महादेवी वर्मा, सा निराला या फिर दा जयशंकर प्रसाद। सही उत्तर है ऑप्शन सा निराला जी के छंदों को। अगला प्रश्न है, प्रसाद कृत चप्पू काव्य, प्रसाद कृत चप्पू काव्य कौन सा है? ऑप्शन है आ आंसू, बा झरना, सा उर्वशी या फिर ऑप्शन दा कानन कुसुम। सही उत्तर है ऑप्शन सा उर्वशी प्रसाद कृत चंपू काव्य है। अगला प्रश्न है, दार्शनिक दृष्टि, दार्शनिक दृष्टि से प्रसाद जी क्या थे? ऑप्शन है आ नाथ, बा द्वैतवाद, सा शुद्धाद्वैतवाद या फिर ऑप्शन दा शैव। सही उत्तर है ऑप्शन दा शैव थे। अगला प्रश्न है, निराला से बढ़कर, निराला से बढ़कर स्वच्छंदतावादी कवि हिंदी में कोई नहीं है, किसने कहा था? ऑप्शन है आ आचार्य शुक्ल ने, ऑप्शन बा महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने, ऑप्शन सा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने या फिर ऑप्शन दा रामकुमार वर्मा जी ने कहा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा था। अगला प्रश्न है, निराला कृत तुलसीदास, निराला कृत तुलसीदास का काव्य रूप है। ऑप्शन है आ महाकाव्य, बा चप्पू काव्य, सा खंड काव्य या फिर ऑप्शन दा मुक्तक काव्य। सही उत्तर है ऑप्शन सा खंड काव्य है। दोस्तों आज का सवाल है, किस छायावादी कवि को दार्शनिक कवि कहा जाता है? ऑप्शन है A Nirala, B Mahadevi Verma, C Sumitra Nandan Pant या फिर ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद। अगर आपको इसका सही जवाब पता है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना जवाब कमेंट कर दीजिए। दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए tayarikarlo चैनल को। दोस्तों आप हमें सजेशंस देते रहें, हम आपके सुझाव का इंतज़ार रहता है। Thank you for watching this video.